तो एक तरफ Manipur की घटना ने पूरे देश को सन्न कर दिया, तो वहीं दूसरी तरफ इस मामले पर कल से दोनों ही सदनों में जबरदस्त हंगामा हो रहा है। आलम यह है कि दोनों की सदनों की कार्रवाई शुरू होते ही स्थगित करनी पड़ती है। क्यों करनी पड़ती है, विपक्ष का हंगामा करने की वजह क्या है वो मैं आपको समझा देती हूं। रूल नंबर दो सौ सड़सठ का जिक्र किया जा रहा है। अब दो सौ सड़सठ रूल नंबर है क्या जिसको लेकर विपक्ष अड़ा हुआ है कि इसी रूल के तहत चर्चा होनी चाहिए। आइए मैं आपको समझा देती हूं। दरअसल लिखित नोटिस कोई भी सांसद दे सकता है इस नियम के तहत। आ, कोई भी जो मामला है, सभी लिस्टेड मुद्दे सस्पेंड करने की मांग इस रूल के तहत की जाती है। किसी गंभीर मुद्दे पर चर्चा की मांग की जा सकती है सांसदों की तरफ से, ये रूल नंबर सड़सठ कहता है। लेकिन इसमें शर्त क्या होती है? इसमें शर्त ये होती है कि जो राज्यसभा के चेयरपर्सन हैं वो इसको मंजूरी दें, उनकी भी सहमति हो, तभी रूल नंबर दो सौ सड़सठ में चर्चा की जा सकती है। अब नेता विपक्ष की मांग है कि rule 267 के तहत सिर्फ Manipur पर ही चर्चा हो। चेयरमैन का जवाब यह है कि rule 176 के तहत छोटी चर्चा सरकार चाहती है। नतीजा ये हुआ कि इन दोनों रूल के बीच में फंसकर संसद की कार्रवाई ठप हो गई, संसद चल नहीं पाई, कल भी नहीं चल पाई और आज भी जैसे ही दोनों सदन की कार्यवाही शुरू हुई वैसे ही Manipur का मुद्दा एक बार फिर से उठने लगा। रूल नंबर दो सौ सड़सठ की चर्चा होने लगी, रूल नंबर एक सौ छिहत्तर की चर्चा होने लगी और आलम यह रहा, नतीजा ये रहा कि कार्यवाही चल नहीं पाई। Manipur पर भी चर्चा नहीं हो पाई, देश के बाकी मसलों पर भी चर्चा नहीं हो पाई है। इसका सीधा सीधा मतलब यही निकलता है। अब नियम दो सौ सड़सठ पर हर सत्र में तकरीबन बवाल होता है। कैसे होता है? विंटर सेशन में दो दिन में चेयरमैन ने आठ नोटिस नामंजूर कर दिए थे। मॉनसून सेशन में पहले ही दिन ये नोटिस नामंजूर कर दिया गया था। विपक्ष के सांसदों की तरफ से दो सौ सड़सठ के तहत चर्चा कराने की मांग की गई थी, अलग-अलग मसलों पर चर्चा कराने की मांग की गई थी, लेकिन मॉनसून सेशन में ही पहले ही दिन नोटिस को नामंजूर कर दिया गया था। सात साल में एक बार भी नोटिस मंजूर नहीं किया गया है। आरोप विपक्षी सांसदों की तरफ से लगाया गया है कि दो सौ सड़सठ के तहत चर्चा नहीं करने देना चाहती है सरकार, तबकि इससे पहले उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ बानवे में शंकर दयाल शर्मा के समय पर चार बार इस नोटिस को मंजूर किया गया था, चर्चा हुई थी। दो हज़ार चार में भी इस नोटिस के तहत तीन बार चर्चा हुई थी जब भैरव सिंह शेखावत राज्यसभा के चेयरमैन थे। दो हज़ार तेरह और दो हज़ार सोलह में हामिद अंसारी ने भी चार बार चर्चा करवाई थी, लेकिन इसके बाद दो हज़ार सोलह के बाद से चर्चा नहीं हो पाई है। ये आरोप लगातार लगाया जा रहा है। अब देखिए, अंतिम बार चर्चा दो हज़ार सोलह में हुई थी, मुद्दा था नोटबंदी का। नोटबंदी पर चर्चा करने के लिए बाकी जो तमाम बिजनेस हैं उन्हें सस्पेंड कर दिया गया था, यानी किसी और मसले पर चर्चा नहीं हुई थी, सिर्फ और सिर्फ नोटबंदी पर चर्चा हुई थी। अब rule दो क्या है आपको एक बार फिर से समझा देती हूं। सारे काम रोककर सिर्फ एक ही मुद्दे पर चर्चा करना rule 267 कहता है, राज्यसभा में इसके तहत चर्चा होती है। rule 176 जिसका हवाला सरकार की तरफ से दिया जा रहा है राज्यसभा के अंदर, वो ये कहता है कि काम रोककर चर्चा करेंगे सेंसिटिव मुद्दे पर, लेकिन ये चर्चा पूरे दिन नहीं होगी, ये छोटी चर्चा होगी जिस पर विपक्ष के तमाम सवालों के जवाब दे दिए जाएंगे। अब रूल नंबर एक सौ तिरानवे क्या है जिसको लेकर लोकसभा में हंगामा हो रहा है? काम रोककर बिना वोटिंग वाली चर्चा करवाई जाए, लेकिन किसी भी रूल पर कोई चर्चा नहीं हो रही है। नतीजा यह है कि रूल के फेर में मणिपुर का मामला फंसा हुआ नजर आता है। अब किस के, नियम के तहत चर्चा चाहता है विपक्ष? नियम एक सौ तिरानवे के तहत लोकसभा में संक्षिप्त चर्चा हो, वोटिंग ना हो। दो सौ सड़सठ के बारे में मैंने आपको बताया, सिर्फ एक ही मुद्दे पर चर्चा हो। एक सौ छिहत्तर राज्यसभा में अल्पकालिक चर्चा हो, अधिकतम ढाई घंटे तक चर्चा हो, ये सरकार की तरफ से कहा जा रहा है। तो फिलहाल आप संसद के बाहर की तस्वीर भी देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। कुछ ही मिनट में दोनों सदन स्थगित हो जाते हैं, सांसद बाहर आते हैं और बताने लग जाते हैं कि क्यों रूल के चक्करों में आके मणिपुर पर चर्चा नहीं हो पाई है। तो एक तरफ मणिपुर पर जमकर सियासत जारी है, तो दूसरी तरफ मणिपुर में महिलाओं से हैवानियत ने पूरे देश को हिलाकर रख दिया है। पूरा देश सदमे और गुस्से में है। महिलाओं से हैवानियत चार मई, मई को हुई। ढाई महीने तक देश को कुछ नहीं पता था कि इन महिलाओं के साथ हुआ क्या है, कितनी बर्बरता हुई है। इस वारदात का वीडियो दो दिन पहले सामने आया। कल पीएम मोदी ने इस पर अपने गुस्से का इजहार किया तो मणिपुर के सीएम की नींद टूटी। फिर मणिपुर पुलिस भी एक्शन में आई और इस वारदात में शामिल चार गुनहगारों को गिरफ्तार कर लिया गया है। बाकी की गिरफ्तारी के लिए धरपकड़ लगातार जारी है, लेकिन सवाल यह है कि आखिर मणिपुर पुलिस ढाई महीने तक क्यों सोई रही? मणिपुर की पीड़ित महिलाओं ने जो आप बीती सुनाई उसे सुनकर आप कांप जाएंगे। पीड़ितों का आरोप यह है कि चार मई को जब भीड़ ने उनके गांव पर हमला किया था तो नोनपोक सेकमई थाने की पुलिस ने उन्हें बचाने की कोशिश नहीं की। ये गंभीर आरोप पीड़ित महिलाओं की तरफ से लगाया गया है। उन्होंने लगाया है कि उन्हें भीड़ के हवाले कर दिया गया। पीड़ितों का यहां तक कहना है कि पुलिस उन पर हमला करने वाली भीड़ से मिली हुई थी। हालांकि पुलिस ने इन आरोपों को खारिज कर दिया है। पुलिस का कहना है कि भीड़ इतनी ज्यादा थी कि वो कुछ कर नहीं पाई। महिलाओं के साथ बर्बरता उनके सामने नहीं हुई है। ये आरोप पुलिस की तरफ से खारिज कर दिए गए हैं। लेकिन फिर भी सवाल है, ढाई महीने बीत जाने तक सीएम ने चुप्पी क्यों साधी रखी? ये जानकारी क्यों पूरे राज्य में नहीं आई कि महिलाओं के साथ बर्बरता हुई है? मणिपुर में गैंगरेप के बाद राज्य की पुलिस सवालों के घेरे में है। पूरी वारदात के ढाई महीने बाद और जीरो एफआईआर दर्ज होने के तिरसठ दिन बाद भी पहली गिरफ्तारी हुई है। ये वारदात चार मई को हुई। पीड़ितों को शिकायत दर्ज करने में चौदह दिन लग गए। अठारह मई को सैकूल थाने में शिकायत दर्ज हुई, लेकिन पुलिस ने एफआईआर 21 जून को दर्ज की। इसके करीब एक महीने बाद जब वीडियो सामने आया तब जाकर पुलिस की नींद टूटी और चार आरोपियों को फिलहाल गिरफ्तार किया गया है।
इस बारे में मणिपुर पुलिस का कहना है कि 4 मई को भड़की हिंसा के बाद पूरे राज्य में इंटरनेट बंद था, इसलिए ना तो उसके पास आरोपियों की तस्वीर थी, ना ही आरोपियों के खिलाफ कोई सबूत। अब वीडियो सामने आने के बाद उसने आरोपियों की पहचान कर ली है और तुरंत उनकी गिरफ्तारी भी शुरू हो गई है। लेकिन सवाल यह है कि आखिर इतनी देरी क्यों हुई, पुलिस ने लापरवाही क्यों की? पीड़ितों के ये जो गंभीर सवाल हैं वो चीख चीख कर बता रहे हैं कि मणिपुर में पीड़ितों के साथ जो हुआ उसके बाद उन्हें न्याय दिलाने में भी पुलिस ने बहुत देरी कर दी।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।